पिछले दो सौ सालों से साइंस ने बहुत ज़्यादा तरक्की की है और आज भी नई नई खोज और रिसर्च होते रहते हैं। इनमें से कुछ चीज़ें इतनी ज़्यादा खास होती है जिसका हम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। ऐसी ही एक खोज है Helium 3. लेकिन यह Helium 3 क्या है, क्यों दुनिया भर के वैज्ञानिक इसके पीछे पड़े हैं, चलिए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। पहले जानते हैं Helium 3 क्या है और कहाँ पाया जाता है। Helium 3 हीलियम का एक हल्का आइसोटोप है जिसमें दो प्रोटॉन, दो इलेक्ट्रॉन और एक न्यूट्रॉन होता है। यह रेडियो एक्टिव नहीं होता है, इसी वजह से यह रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन नहीं फैलाता है। यह हमारे चंद्रमा में पाया जाता है। वैज्ञानिकों के अनुसार जब सूर्य की हवाएं चांद की जमीन से टकराती है तब उसमें Helium 3 चांद की मिट्टी में कैद हो जाती है, क्योंकि वहां पर पृथ्वी की तरह हवा नहीं चलती है। सबसे पहली बार Helium 3 की खोज सन उन्नीस सौ चौंतीस में ऑस्ट्रेलिया के भौतिक वैज्ञानिक मार्क ओलिफंट ने की थी। नासा के अनुसार चंद्रमा पर कम से कम एक million metric ton helium three मौजूद है। उसमें भी केवल एक चौथा Helium 3 को पृथ्वी पर लाया जा सकता है, लेकिन फिर भी यह आने वाले पचास सालों तक दुनिया की आपूर्ति को पूरा करने में सक्षम है। Helium 3 के एक टन की कीमत करीब पाँच अरब डॉलर है, लेकिन इसको पृथ्वी पर लाना बहुत ही मुश्किल और खतरनाक भी है। इसी Helium 3 को लाने के लिए दुनिया भर के देश चांद पर इंसान रहित मिशन भेजने की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें चीन, अमेरिका जैसे देश शामिल है। चांद पर जाकर Helium 3 को धरती पर सुरक्षित लाना नामुमकिन नहीं है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा खर्च होने वाला है। इससे भी ज़्यादा मुश्किल इसको सुरक्षित रखना है। यदि इसको फ्यूजन अल्वियोलर रिएक्टर बनाते वक्त थोड़ी भी गड़बड़ होती है तो यह बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। यदि इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट में ज़रूर बताना। ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।